हेलो फैंट्स कैसे हो बढ़िया हूं डिफेंट एट्यूकेशन क्वाइट यूटूब चैनल पे फिर आपका हाधिक स्वालत है इसली वीडियो में हमने बेरोजगरी के बादे पड़ा था बेरोजगरी के परकार के पड़े थे कुछ हमने परकार के बाते की थी शेशों परकार रहे थे उसका हम इस वीडियो के अंतर बात करेंगे तो हमने पिछले वीडियो में बेरोजगरी के चार टाइप्स पड़े थे सबसे पहले हमने परचन बेरोजगरी के बारे में सोना था दूसरा हमने गर्चनात्मत विरोजगारी के पारे में पढ़ा था तीसरा हमने चक्रिय विरोजगारी के पारे में पढ़ा था और चोथा हमने सरंचनात्मत विरोजगारी के पारे में पढ़ा था आगे जो शीज पॉर्ट बचा है उसके बारे में हम चर्चा करती हैं सबसे पहरे हम बात करती है अल्ग बिरोजगारी के लिए अगर हम बात करें तो अल्ग बिरोजगारी किसे खहा जाता है कि व्यक्ति काम करना चाहता है उसकी काम करने की शम्ता भी जा रहा है लेकिन उस व्यक्ति को उस शम्ता के अनुसा कारें नहीं मिल पा जैसे–एएगर हम बात करें,कोँ वेक्नी 8-2 काम कर सकता है, लेकिन उसे कुतनी वेक्ने काम कम कर रहे है चार वेक्ना में यारि वो जितनी अपनी शम्शत बखारे में लगाना चाहता है उस से उसको कम कम कर रहे है तो वो बेरोजगारी किसमे कहलाती है अलग tubesны इसे अल्व बेरोजगारी भी कह सकती है यानि बहुती काम करना चाहता है काम करने की शमता भी जाता है लेकिन उसे कम समय काम मिल रहे है बाकी समय को क्या हो जाता है बेकार हो जाता है या बेरोजगार हो जाता है तो इसी दिए उसे क्वात खि版 पोरी दिन के अंदर किढ़िए एक दिन के अंदर कम से कम उसे आठ भाने कां मिलना चाहिए कित्दे का मिलना चाहिए? आठ गांदी. और क्वर्ष 000 के उसे कित्ते दिन काम मिलना चाहिए? याणि अगर सर्टार का जो एक मनग है वो written कहता है that कि यहीं किसी व्यक्ति को आठ गंडे प्रतिदिन काम मिल रहा है समय निदाइत है प्रतिदिन किते गंडे कम से कम आठ गंडे और उरे वर्ष्ण किते गंडे काम मिल रहा है दोसों की हित्तर गंडे काम मिल रहा है तो व्यक्ति बेरोजगा भी मारना चाहता है लेकिन यानों बेकि आठ घंडे काम करना चाहता है, लेकिन उसको काम कितने गंडे मिल रहा है, चाहते गंडे मिल रहा है, तो हम अनर बात करें कि उसको जो काम करना चाहता है, उसकी समय अवधी उसके पास भी ज्यादा वाग कारे करने की शम्ता भी है, लेकिन उसकी कारे शम्ता का पुन प तो वो किसके अदर गिना जाएगा अल बेरोजगारी के अंदर गिना जाएगा अगली बात करते हैं हम दूसरी बेरोजगारी की जिसका नाम है मौसमी बेरोजगारी किसे कहते हैं मौसमी बेरोजगारी नाम से बतल लगा है कि मौसम के अनुसार अगर ना मौसमी थो मोसम के अंबूर, यानि ही ये взapor मोसम की अंबूर्ज कारी होती है। जिसने विप्ती को एगर मोसम के अंबूर मिलता है, और जैसे ही मोसम जाता та ए। उसे हमें बА्दड उसको कारी को हटा हिया जाता है। कि अगर आइस्ट्रीन की बात करें बुलंस कपड़े वगारा होते हैं जो थीक है वोले उसमें भी क्या होता है वेधियों को कम काम मिलता है कम समय काम मिलता है और बाकी समय वो क्या रहते हैं बेरोजगारी यह पुरे सार में चार महीने छे महीने काम मिल जाता है बाकी वो छे महीने क्या रहते हैं बेरोजगार रहते हैं कैसी बेरोजगारी को उसी बेरोजगारी कहलाती है, मोसमी बेरोजगारी कहलाती है, पहरे हमने अलप बेरोजगारी के बारे में पढ़ा कि विक्ति कारिय शम्ता उसकी ज्यादा है, लेकिन उसको कारिय शम्ता से क्या मिल रहा है, कम-कम मिल रहा है, यानि प्रतिन अगर आठ तेब दूसस्रोगारी है। अगलेत भेड़ोगारी बात करने हैं शीक्षित भेड़ोगारी। कि शिक्षित में रोजगा ही बताए कि शिक्षित में रोजगा ही कि व्यति आज पड़ा लिखा है ठीक है शिक्षित है व्यति लेकिन उसको शिक्षा के अनुसार काने नहीं मिल पाद कि शिक्षित में रोजगारी के अंदर गिना जाता है यानि कहने काम उसकी शिक्षा के अनुसार उसे काम नहीं मिलना वो क्या कहलाती है शिक्षित व्योजगारी कहलाती है व्यति काम करता है ठीक है किसके खॉय्डिंग जो उसकी एजूकेशन इसकी कम कार्एश how या स्ब्सीके लेवल का शिपशित वे रोजगारी के बारे हैं, आप जानते हो कि लोगडाउन चल रहा है, लोगडाउन के ज़रान बेरोजगारी की दर बढ़ती जारी है, बढ़ती है है, अब आसी लोग भी एक स्थान से दूसरे स्थान पर अपने ग़र की तरफ रभाना नहीं, क्यों उन्हें का क आप इस लिए क्या कर रहे है, वह भी जहन से आये थी, वहाँ अपने घरों की तरफ की प्लाइन करेंएं, जैसे कि अप्रहेल के बात की आँगड़े की बात करें तो बाहरत ने यानि अप्रेयल के अंदर जब यह आगड़ा आया कि बारत के अंदर 30.52 बेरोजगारी की दर हो चुकी है और सबसे ज़्यादा बेरोजगारी की दर कि अगर हम बात करें को फैंड़ेटर के अंदर कितनी पीचेतर पॉइंटर 8 पॉइंटर कितनी पीचेतर पॉइंटर उसके बाल सबसे ज़्यादा के बारत के अंदर 49.8 प्रतिशब वेरोजगारी की दर का आखड़ा नुट की आ गया है यानि पूरे भारत के अंदर अगर हम बात करें तो भारत में 30.52 प्रतिशब वेरोजगारी की दर को मापा गया जो सबसे ज़्यादा मनी जाली है यानि 1949 के बाल अगर देश के अंदर जो मन्दी आएगी और वेरोजगारी आएगी वो सबसे ज़्यादा 2020 के अंदर देखने को मिली है 23.52 प्रतिशब वेरोजगार उसके बाद सबसे ज़्यादा तो यह आगड़ा हर जगा बरता ही जाएगा क्यों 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 कि यह योडाउन कारें चलना रहा है कि अंदर इसकी बात है लोगराउन के दरहां रिए ट्मों काम ला नहीं , काम नहीं मिलनेगी कि पाराः उसके पास बेतन नहीं हो कारण व्वष्ज्वों की ॥ वह वह कम करते है रोन पारिक वस्त्त्मों की नेश्प्स करेश ऐने की में करा दरेगा किसमें पढ़ेगा देश के आद्रेशतां में पढ़ेगा अंप डिमांड कमोगी vand कमों ने से पाधन कमोगा उत्तपादन कमोने के कार्मचारी के विश्य भी क्या हूंगी क्या चाहिए। Κिस तर में कार्मचारी को, यूसर्度 code है बत्ती वर्द्मान मजबूरी पर काम करना चाहता है लेकिंगी उसके काम नहीं युर्टियां काम भी करना चाहता है तो कुंसी पीरोज़काई कहलाती है खुली पेरोज़कारी कहलाती है यह नहीं कहने का मंदनदी होता है कि वेक्ति वर्तवान मज़ोजी पर कारी करना चाहता है, लेकिन उसे काम नहीं मिलता, तो वो कुछ सी बेरुजगारी या लाती है, खुली बेरुजगारी, इसमें ज्यादा तरक क्या होता है कि गाम से लोग शहरों की तरफ प्लाइन करते ह तो लोग गावों से कहां शेयर में प्लाइन करते हैं जैसे का रखा था कितने लोग परवासी अपने स्थान पर वापिस जा रहे हैं उनके आंकड़े लाभू के अंदर हैं क्यों गये हैं वो क्योंकि उनको कारे वहां पंदली मिल पा रहा है हमके गाव के अंदर वो गावों से कहां प्लाइन किया था वो नहीं शेहरों के अंदर क्योंकि जो प्रचली दर पर वो काम करना चाहते थे एक हैं उन्हें काम मिल रहा था लेकिन अब वो काम करना चाहते है लेकि उन्हें काम नहीं मिल पा रहा, लेकि कुंसी बेरोजगारी कहलाती है, खुली बेरोजगारी कहलाती है, देखो सबसे पहले जो हमारी वीडियो आया थी, टैक्स की, डिरेक्ट टैक्स, इंटरेक्ट टैक्स के बारे में बढ़ाया था, बहुत से बच्चों ने उनका अं वीडियो अब्लोड कर दी जाएगी, आप रहास वरे वीडियो देखते रहें कहीं बार क्या होता है कि समिक यह वाखेकार एशा 2-3 वीडियो बन जाती है, और समिक मिलते ही वीडियो का अब्लोड कर दिया ज़ता है, आप कर दी वीडियो देखते रहें, यूटूब चैनल डिफेरेंट एट्विकेशन पॉइंट से जुड़े लें, इस वीडियो में नहीं तो नेक्स वीडियो में आपको उसका अंसवर मिलेगा, जो आपने कमेंट बैक्स के अंदर किया है, वीडियो बिरोजगारी के आज हमने पार्ट पढ़ ली, अब हम आज की क्योश्यन के बारे में बात करते हैं, आज का बेना क्योश्यन है, कि अब इपने आपको बिरोजगारी के बारे में पढ़ा हैं, उसमें इमने क्या बात की दी, वेक्ति को उसकी कारे शुमता बेरोज साथ, उसे काम समय काम मिलता है, पेते गंडे, आठ गंडे से कम, सर्तार ने जैका अब बिरोजगारी में कर्कुलेट होता है, तो आज मेरा आपसी क्योश्यन यही है, कि यह जो सरकार ने मनक वर्ष्टे किया, आठ गंडे, दो सोती हेतर दिन, यानि एक दिन के अंदर कम से इसमाट गंडे, और वर्ष्टे से दो सोती हेतर दिन काम मिलना जहिए, यह कौन स आपसी कि पंचवर्षी योजना में किया, यहीं सरकार का जो मनक वर्ष तैर किया गया, आठ गंडे, प्रति दिन और 255 दिन वर्ष के अंदर, यह किस पंचवर्षी योजना के अंदर किया गया, वर्ष का नाम बताना है आपने comment box के अदर, ठीक है, बेरोजगारी के परका हमारे यहीं बरकतम होते हैं बेरोज़ारी का एक टॉपिक हो रहे गया है वो नेक्स वीडियो में आपको मिल जाएगां ठीक है दने बार